Hello guys, welcome back to my channel. मैं हूं तेज मिश्रा और आप देख रहे हैं Technical Ritesh चैनल। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं यहाँ पे सोलर पैनल के बारे में। जी हाँ दोस्तों, मैं बात करने वाला हूँ स्पेशली यहाँ पे On Grid solar system के बारे में। जी हाँ दोस्तों, अगर आपने अपने घर में On Grid solar system नहीं लगाया है तो यहाँ पे आप फ्यूचर में प्लान कर रहे होंगे या आपने प्लान कर लिया मगर लगवाना उसके बारे में जानकारी चाहते हैं तो बहुत सही जगह आप यहाँ पर आए हैं। मैं आपको आज इस वीडियो में पूरी डिटेल में बताऊंगा। उससे पहले बता दें दोस्त, थोड़ा सा तबीयत मेरी ख़राब है, आवाज़ थोड़ी ख़राब है, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही होगी। तो यहाँ पे मैं आपको इस वीडियो में पूरा डिटेल बताऊंगा कैसे आप जो है यहाँ पे अपना On Grid solar system लगवा सकते हैं और Subsidy के बारे में। जी हाँ दोस्तों, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है Subsidy. तो Subsidy बता दें कि बहुत ज़्यादा Subsidy यहाँ पे मिल रही है, कैसे मिलता है, क्या प्रोसेस होता है, खासकर उन लोगों के लिए ये वीडियो है जो उत्तर प्रदेश में रहते हैं। वैसे आप किसी भी स्टेट में रहते हैं तो आप अपने स्टेट के बारे में जान सकते हैं। और बता दें कि यहाँ पे सेंट्रल के तरफ से और स्टेट के तरफ से दोनों ही Subsidy मिलती है अगर आप यहाँ पे On Grid solar system अपने घर पे लगवाते हैं। कितना मिलता है, क्या है प्रोसेस, पूरा विथ प्रूफ आपको यहाँ पे मैं दिखाऊंगा। तो दोस्तों आप ये वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा। और चैनल पर नया है, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह वीडियो देखने के लिए, इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। अब दोस्तों आपको यहाँ पे बताते हैं सोलर सिस्टम के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं पैनल के बारे में कि कौन सा पैनल लेना चाहिए। दोस्तों बता दें कि पैनल करीब 4 तरीके के आते हैं। जैसे कि पहले जो फर्स्ट में पैनल शुरू शुरू में आया था वो पॉलीक्रिस्टलाइन पैनल था, फिर मोनो आया, फिर मोनो पर आया और अब जो है बाईफेशियल यहाँ पे आ रहा है। बाईफेशियल में क्या होता है कि जो यहाँ पे पैनल ऊपर आपको सेल दिखते हैं वही नीचे दोनों तरफ होता है। पहले क्या था, सिर्फ एक तरफ होते थे। अब बाईफेशियल में मतलब दोनों साइड आपको यहाँ पे पैनल में आपको जो सेल्स होते हैं जिससे जो बिजली जनरेट होती है वो दोनों तरफ होते हैं। तो ये नया फीचर है, नई टेक्नोलॉजी है। तो इससे क्या होता है कि ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे जनरेट होती है बाईफेशियल में। तो करंट में बाईफेशियल यहाँ पे चल रहा है, तो आप अगर लगवाना चाहते हैं, पैसा आपके पास है, तो आप बाईफेशियल चूज़ करें। अब दोस्तों यहाँ पे आप बताते हैं कि on grid solar system work कैसे करता है। दोस्तों on grid solar system work जब आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी होती है, घर में ग्रिड से अगर आपके घर में कनेक्शन है, लाइट आती है, तभी वो वर्क करता है, उससे पहले वो वर्क नहीं करता। जैसे कि आपके घर की बिजली चली गई तब वो काम नहीं करेगा, वो बंद हो जाएगा, तब वो इलेक्ट्रिसिटी नहीं जनरेट करेगा। मगर जैसे ही बिजली आ जाएगी, आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी आ जाएगी, तब वो बिजली जनरेट करना शुरू कर देता है। तो ऑन ग्रिड सिस्टम में यही होता है। दोस्तों यही ऑफ ग्रिड आप सोच रहे हैं क्या है ऑफ ग्रिड सिस्टम, तो ऑफ ग्रिड में क्या होता है कि वो बिजली से नहीं होता, उसमें आपको बैटरी लगवाना पड़ता है। घर में आपको जैसे इन्वर्टर होता है तो इन्वर्टर इलेक्ट्रिक से जो है चार्ज होता है और ये ऑफ ग्रिड में क्या होता है कि ऑफ ग्रिड का जो पैनल होता है उससे बैटरी चार्ज होती है, उसका इन्वर्टर अलग आता है, तो वो ऑफ ग्रिड सिस्टम होता है, उससे आपको इलेक्ट्रिसिटी से कोई मतलब नहीं होता। अब ऑन ग्रिड सिस्टम क्यों लगवाना चाहिए और किसे लगवाना चाहिए वो मैं बताता हूँ। दोस्तों, अगर आपके घर में, आपका घर अगर सिटी में है या ऐसी जगह आपका घर है जहाँ पे दिन में ज़्यादा लाइट रहती है, ऐसा नहीं कि आप मान लो विलेज में रहते हो और लाइट आपके यहाँ दिन में नहीं रहती, शाम को और सुबह ज़्यादा रहती है, दिन भर कटी रहती है, तब आपके लिए ऑन ग्रिड सिस्टम बेकार है, आपको नहीं लेना चाहिए। उस केस में आप ऑफ ग्रिड में जा सकते हैं, उसमें थोड़ा ज़्यादा खर्च होता है। अगर आपके यहाँ इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा है, जैसे कि आप सिटी में रहते हैं, 24 घंटे लाइट रहती है या 18 घंटे लाइट रहती है, तब आप ऑन ग्रिड सिस्टम को ले सकते हैं और ये ऑफ ग्रिड से थोड़ा सस्ता होता है। इसमें क्या होता है, सिर्फ आपको पैनल वगैरह लेना होता है और बाकी आपको बैटरी वैटरी लेने की ज़रूरत नहीं होती है। अब दोस्तों, ऑन ग्रिड सिस्टम में कितनी Subsidy मिलती है, कितना को स्टेट कितना देता है और सेंट्रल कितना देता है, वो मैं बताता हूँ। तो दोस्तों, जैसे कि अगर आप उत्तर प्रदेश में रहते हैं तो बता दें कि उत्तर प्रदेश जो गवर्नमेंट है वो आपको Subsidy 1 किलोवाट से लेके चाहे आपका 3 किलोवाट हो, 5 किलोवाट हो, जितना भी हो, आपको एक मुफ्त 30,000 रुपये Subsidy देती है। जी हाँ दोस्तों, आपको यहाँ पे मैं दिखा भी रहा हूँ, बीच बीच में आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। तो ये वेबसाइट पे आप देख सकते हैं, जो सेकंड फेज में आपको जिनको Subsidy दी गई है, देख सकते हैं 30-30 हज़ार रुपये यहाँ पे है। तो एक मुफ्त आपको 30,000 रुपये Subsidy मिलेगा, चाहे आप 1 किलोवाट लगवा लीजिए, चाहे 2 किलोवाट का सोलर सिस्टम लगवा लीजिए, चाहे 3 किलोवाट का लगवा लीजिए। अब दोस्तों, एक चीज़ और भी बता दें कि जो ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम है वो लगता है आपके जो लोड है उसके ऊपर, आपका जो कनेक्शन उस पर जो लोड यहाँ पे आपको मिला है, जैसे कि अगर आपका जो कनेक्शन है 1 किलोवाट का है, तब आपको सिर्फ 1 किलोवाट का ही परमिशन मिलेगा ऑन ग्रिड सिस्टम लगाने के लिए। तो अगर आप मतलब ज़्यादा लगवाना चाहते हैं, 3 किलोवाट का लगवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको पहले अपना लोड बढ़वाना होगा, उसके बाद आपको यहाँ पे अप्लाई करना होगा। अब दोस्तों, यहाँ पे Subsidy की बात करते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से कितना मिलता है। तो दोस्तों बता दें कि सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से आपको यहाँ पे 45,000 रुपये यहाँ पे Subsidy मिलती है। जी हाँ दोस्तों, केंद्र सरकार आपको 45,000 दे रही है और राज्य सरकार आपको यहाँ पे दे रही है 30,000 रुपये। तो टोटल मान लीजिए कितनी Subsidy हो गई, तो 40 और 30 जोड़ेंगे तो 75, 35, तो सॉरी 45 और 30 जोड़ेंगे तो यहाँ पे 75,000 रुपये आपको Subsidy मिलेगा और डायरेक्ट उन्हीं के अकाउंट में जाता है जिनके यहाँ कनेक्शन होता है, जिनके नाम से कनेक्शन होता है, उन्हीं की बैंक अकाउंट में ये ट्रांसफ़र भी होता है। दोस्तों अगर अब आपको मान लीजिए अपने घर में सोलर सिस्टम लगवाना है, ऑन ग्रिड सोलर सिस्टम लगवाना है, तो कितना खर्च आएगा? तो बता दें कि अगर आप प्राइवेट में जाएंगे, जैसे कि किसी कंपनी के थ्रू आप जाते हैं, तो आपके लोकल में बहुत सारे कंपनी होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ज़्यादातर लोग जो है कंपनी के थ्रू ही लगवाते हैं। और मैं भी आपको सजेस्ट करूँगा कि आप अपने खुद से ना अप्लाई करें जब तक आपको नॉलेज नहीं है, तो आप किसी थर्ड पार्टी कंपनी से आप कांटेक्ट करें। उनकी जो फीस होती है, मैंने बात किया, जैसे कि मैंने यहाँ पे बात किया तो यहाँ बता दें कि पर किलो वाट वो 50,000 रुपये लेते हैं आपके यहाँ सोलर पैनल लगाने का। सारा कुछ खर्च रहता है, बस फाउंडेशन छोड़ के। तो 50,000 यहाँ पे जहाँ मैं रहता हूँ प्रयागराज में, मैं यहाँ की बात बता रहा हूँ। तो अगर आपके एरिया में अगर कोई ऐसी कंपनी है वहाँ डायरेक्ट आप बात कर सकते हैं, उनके थ्रू आप लगवाएंगे तो जल्दी लग जाएगा और सारी चीज़ें वो कर देंगे, आपकी सिर दर्द यहाँ पे ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं, अगर आप 3 किलो वाट का यहाँ पे सोलर सिस्टम लगवाते हैं तो आपको करीब यहाँ पे 1.5 लाख रुपए आपका यहाँ पे लग जाएगा और प्लस 5,000 रुपये एक्स्ट्रा भी उसने बताया कि यहाँ पे नेट मीटर, अगर नेट मीटर लगता है जिसमें कैलकुलेट होता है कि ग्रिड से कितनी बिजली आपने यूज किया और कितना आपका सोलर पैनल से जनरेट हुआ, तो वो नेट मीटर में काउंट होता है। तो उसके लिए भी अप्लाई किया जाता है डिस्कॉम से, वहाँ से परमिशन लिया जाता है, फिर आपको नेट मीटर मिलता है, उसका पैसा लगता है मीटर का, तो उसका पूरा खर्च वो 5,000 रुपये अलग से मांग रहा है। तो इस तरीके से टोटल 1,55,000 रुपये यहाँ पे खर्च होगा और उसमें आप Subsidy घटा दीजिए 75,000 रुपये। तो 75,000 रुपये तुरंत नहीं मिलेगा, 2 महीने के अंदर Subsidy आ जाता है, 3 महीने के अंदर, तो वो आपके अकाउंट में आ जाता है। तो अब उसको माइनस कर लीजिए, तो अब आपका यहाँ पे जो खर्च है वो आधा हो जाता है Subsidy निकाल के। तो अब मान लीजिए कि आपका यहाँ पे 75,000 रुपये या 70,000 मान लीजिए आपका यहाँ पे अब 3 किलो वाट का खर्च पड़ गया Subsidy लेके। तो अब आपका जो बिजली जनरेट होगा इसमें, तो बता दें कि ये साल में अगर अडानी का आप लगवाते हैं पैनल तो वहाँ पे आपको साल में करीब 30 से 35,000 या उससे ज़्यादा की ये बिजली जो है यहाँ पे जनरेट करता है, ये भी आप जान लीजिए। तो 2 साल के अंदर आपका जो 70,000 है वो कवर हो जाएगा, उसके बाद आपकी जो बिजली है वो बिल्कुल फ्री हो जाएगी। तो इस तरीके से On Grid solar system अगर आप अपने घर में लगाते हैं तो बहुत ही अच्छा है। और मैं भी आपको सजेस्ट करूँगा, अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे इन्वेस्ट करेंगे तो इन फ्यूचर में आपकी जो बिजली का बिल है वो बिल्कुल यहाँ पे फ्री हो जाएगा। तो दोस्तों ये था यहाँ पे On Grid solar system के बारे में जानकारी। तो उम्मीद है कि आप जो है इस तरीके से आप अपने घर में सोलर सिस्टम लगवा सकते हैं। अब थोड़ा सा आपको प्रोसेस बता देते हैं जल्दी जल्दी में, कैसे अगर यूपी में रहते हैं तो कैसे होता है। तो दोस्तों बता दें कि एक वेबसाइट अभी करंट में जिस इस समय मैं वीडियो बना रहा हूँ, जनवरी जबकि चुनाव होने वाला है, तो यहाँ पर अभी बंद है पोर्टल, बाद में खुलेगा और अभी रजिस्ट्रेशन बंद है। और इसके लिए आपको बस वेबसाइट पर जाना होता है, वहाँ पर रजिस्टर करना होता है। सब सारी जो इनवाइस होती है, अगर मान लीजिए आप खुद से लगवाते हैं तो इनवाइस पूरी कॉपी होती है, आधार कार्ड और आपका जो पैन कार्ड फ़ोटो ये सब चाहिए होता है। और 1-2 फॉर्म होते हैं PDF में, वो भी आपको डायरेक्ट उस वेबसाइट मिल जाएगी, उसको डाउनलोड करके आपको साइन करके और परमिशन भी लेना होता है नेट मीटर के लिए, जैसे बताया उसका सर्टिफिकेट आपको मिलता है, तो वो भी आपको वहाँ पे अपलोड करना होता है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। तो इस वजह से मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ कि आप थर्ड पार्टी किसी को पकड़ लीजिए, एक बार इन्वेस्ट कर दीजिए, आपका यहाँ पे लग जाएगा On Grid solar system, क्योंकि उनको सारी चीज़ें मालूम होती है, वो उनका कॉन्टेक्ट होता है, वो डायरेक्ट आपको नेट मीटर तुरंत प्रोवाइड कर देंगे, तुरंत सर्टिफिकेट मिल जाएगा। तो आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं होगी। थोड़ा सा वो पैसा लेंगे मगर इन फ्यूचर वो आपका पूरा कवर हो जाएगा। तो इस वजह से आप खुद से ना करें, बल्कि आप जो है थर्ड पार्टी को ज़रूर यहाँ पे चूज़ करें। तो दोस्तों इस तरीके से यहाँ पे कनेक्शन मिलता है, On Grid solar system लगाया जाता है। तो उम्मीद है कि आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। वीडियो थोड़ा लंबी हो गई, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपके मन में और भी कोई सवाल है और आपको कुछ और पूछना है तो नीचे कमेंट करिए, मैं आपको यहाँ पे बताऊँगा। और मैं खुद अपने यहाँ लगवाने वाला हूँ, तो बहुत जल्द जो है आपको वीडियो भी दिखाऊँगा। आप जो है चैनल के साथ बने रहिए, चैनल के साथ जुड़ जाइए। बाकी मैं वीडियो बनाता रहूँगा सोलर पे, आप बताइएगा कि आपको क्या पूछना है, क्या जानकारी लेनी है। बाकी मुझसे इंस्टाग्राम पे आप जो है बात कर सकते हैं, Ritesh 34, वहाँ मैसेज करिए, फॉलो करिए, मैं आपको वहाँ पे रिप्लाई कर दूंगा। तो दोस्तों ये था छोटा वीडियो, उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।